नमस्कार दोस्तों मैं डॉक्ट वैन सींग हमपैथिक फिजिसियन मेरे यूटूब चैनल ओम होम्यो केर में आपका बहुत बहुत स्वागत है आज हम लोग डिसमेनुरिया के बारे में बात करेंगे डिसमेनुरिया के लक्षणों और क्या उसका हमपैथि में इलाज है उसके पेट के निचले हिस्से में मरोड वाला दर्द या टपकन वाला दर्द होता है और हलका दोगोना एक स्वाहविक सी बात है पर कभी-कभी यही दर्द बहुत जादे बढ़ जाता है जिससे उनकी दिन-चर्या के कार्य प्रहावित होने लगते हैं वो कार्य करने में असमर् के साथ साथ कभी-कभी सरदर्द मिचली आना उल्टी होना साथ में कभी-कभी दर्स्त होने लगता है कि लक्षण भी होते हैं हम लोग मेस्ट्वल है जिन की बात तो अक्सर करते हैं मेस्ट्वल पेन की बात अक्सर नहीं करते हैं कभी-कभी यह मेस्ट्वल पेन किसी बीमा सपा लेना ही उचित होगा अब हम लोग बात करेंगे में दो में परकार BuyEND में जरूह रहाता है चो फुरीज नुरीन तक जादément होता है और धरीविज रहे कम होने लगता है और मेंसेज की खतम होने के साथ ही यह दर्द अपने आप खतम हो जाता है प्राइमरी डिसमेनोरिया किसी बीमारी के कारण नहीं होता है या यूटरस में एक किमिकल रिलीज होता है प्रुष्टाग्लेंडेंडेंज जो यूटरस के के कंट्रेक्शन को कंट्रोल करता है कासा यह धीरे-धीरे कम होने लगता है और अकसर देखा जाता है कि चाइल्ड बर्द के बाद यानि बच्चों के जंद होने के बाद महिलाओं में पेट में जो दर्द होता है मने से समय वो खतम हो जाता है अब हम लोग जानेंगे सेकेंडे डिस्मिनोरिया के बारे में जब फीमेल रिप्टरप्टी औरगन यानि इस्त्री जनलांगों में किसी बीमारी के करण पीट के निचले हिस्से में दर्द होता है तब उस स्थिति को सेकेंडे डिस्मिनोरिया कहा जात मेंसेश के समय हो सकता है और मेंसेश के बाद भे बना रहा सकता है, और भी कॉम्प्लिकेशन इसके साथ होु Scroll सकती है इसके इंपॉर्टन में कोज कौन-कोन से हैं जानते हैं इसमें इंडोमेट्रुसीस के करनल हो सकता है यजा पल्विपlastंपल्विज इंपनु vapor के कारण हो सकता या सर्वाइकल स्टुनोसिस के कारण भी सेकेंडर डिस्मिनूरिया हो सकती अगर आप कमेंट करते तो इन के बारे में भी मैं अलग से वीडियो आपको बना के दे सकता हूं वीडियो पसंद आई हो तो लाइक सब्सक्राइब और शेयर जरू कर दें धन्यवा झाल